कि मैंने आपर एक फिगर बनाया है यह है human eye यहां पर देखेंगे कि यह lens है जो हमार यहांख में जो black पार्ट होता है वो eye lens होता है इसको हम लोग कहते हैं eye lens और eyes के जो पीछे होता है पीछह वाला के screen जैसा होता है जिसको हम लोग कहते हैं retina मतलब जब हम किसी भी object को देखते हैं तो उस object का image यह वाला जो lens है वो retina पर बनाता है और retina से हम लोग clearly उसको समझ पाते हैं या देख पाते हैं कि कैसा है क्या है तो किसी भी eye के लिए हम लोग कहेंगे कि जो retina है और eye lens है इसके बीच का distance एक आदमी के eye के लिए fixed होता है तो कहा जाता है कि image of all the objects मतलब जो भी object को हम दो देखते हैं are formed on retina retina और eye lens के बीच का जो distance है एक आदमी के लिए fixed रहता है you know, distance between retina and eye lens is fixed, it is 2.5 centimeter for a normal person actually में क्या होता है कि जैसे जैसे आदमी का age बढ़ता है तो उसके हिसाब से eyes में कई सारे defects आते हैं तो उस case में क्या होता है कि जो इनके बीच का distance है वो change हो सकता है लेकिन जब आदमी की जो eyes है वो बढ़िया है ठीक है ठीक काम कर रहा है तो उस case में एक normal आदमी के लिए मतलब उसमें कोई भी defect नहीं है तो retina और eye lens के बीच का separation 2.5 centimeter होता है जबकि यह जो lens है इसका focal length vary करता है depend करता है कि सामने जो object को हम दो देख रहे हैं वो object का position कया है जब ज़्यादा दूर होगा तो focal length भी ज़्यादा होता है बड़ा होता है और अगर object pass में होगा तो इस lens का focal length भी छोटा होता है तो कह सकते है focal length of eye lens changes according to the position of object now for object at infinity eyes are relaxed and relaxed का मतलब हुआ लिस्ट स्ट्रेंड मतलब हमें देखने के लिए ज़्यादा जोर नहीं लगाना पड़ता आँख पर कोई pressure create नहीं करना होता है तो कहते हैं कि eye हमारी relaxed होती है जब हम दूर के object को देख रहे होते हैं तो हमारी आँखे जो होती हैं वो focal length होता है वो सबसे बड़ा होता है maximum होता है इस तरह से कई सारे term हम लोग define करते हैं जैसे एक term होता है इसको कहा जाता है list distance of distinct vision इसको d से denote के जाता है यह कहा जाता है it is least distance of object which can be seen by human eyes without using any optical instrument किसी normal आदमी के लिए मतलब जिसके आई में कोई defect नहीं है उसके लिए least distance of distance region जो है 25 cm होता है it is 25 cm for a normal person तो जैसा कि हमने कहा कि जो eye lens है इसका focal length जो है वो change होता रहता है जब object infinity पर होगा तो eyes relaxed होती है और focal length maximum होता है लेकिन जो object जो है वो minimum distance पर रखा हो तो उस case में eyes relaxed नहीं होती बलकि most strained होती है उसमें ज्यादा तनाव होता है सकते हैं ज्यादा तनाव होता है और उस case में जो eye lens का focal length है वो minimum होता है So, when object is at least distance of distinct vision, least distance of distinct vision, then eyes are most strained and most strained होगा and focal length of eye lens is minimum अब जिस तरह से list distance of distinct vision हमने define किया कुछ उसी तरह से हम लोग define करते हैं एक आदमी का far point होता है और एक जो है near point होता है पार point होता है का जाता है इत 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 maximum distance of object which can be seen by net eyes clearly मतलब बीना कोई optical instrument यूज किये हुए maximum distance पर रखे वो object को देख सकते हैं वो maximum distance जो है उसको हम लोग far point करते हैं अगर एक normal आदमी है normal आदमी का मतलब उसके eyes में कोई defect नहीं है तो वो infinity पर रखे वो object को देख सकता है जैसे कि जो है sun है moon है उनको देख सकता है तो यह कर सकते है for a normal person for a normal person far point is at infinity तो जिस तरह से far point define करते हैं उसी तरह से किसी आदमी के लिए near point भी define किया जा सकता है तो near point होता है it is minimum distance of object which can be seen by necked eyes clearly मतलब मिनिमूम डिस्टेंस होने का मतलब कि अगर उससे कम डिस्टेंस पर और रखा होगा तो आदमी उसको clearly देख नहीं सकता है ठीक है तो किसी नॉर्मल आदमी के लिए for और नॉर्मल पर्सन नियर पॉइंट is at least distance of distinct vision यानि की 25 cm पर होता है तो जैसा कि अभी हमने पढ़ा यहां पर कि किसी नॉर्मल पर्सन के लिए जो far point है वो infinity पर होता है लेकिन अगर उस आदमी के eyes में defect होगा तो उसका far point infinity पर नहीं हो करके बलकि उससे पहले हो जाएगा यानि कि वो infinity पर रखे होगे object को नहीं देख पाएगा दूर के object को नहीं देख पाएगा उसी तरह से हमने पढ़ा कि near point जो है वो किसी normal person के लिए 25 cm पर होता है लेकिन हो सकता है कि eyes में defect हो तो उसका near point है 25 cm से बढ़ा हो जाएगा तो अभी हम लोग यही समझने वाले हैं कि human eyes में कितने तरीके के defects हो सकते हैं और अगर defects हो सकते हैं तो उनको correct कैसे किया जा सकता है तो defects वैसे दो तरह के होते हैं जिसमें से हम लोग सबसे पहले पढ़ेंगे near sightedness जिसको की myopia भी कहा जा सकता है तो यह जो myopia defect है इसमें किसी आदमी को नजदीक के object तो दिखते हैं लेकिन दूर के objects उसको नहीं दिखते हैं इसमें कहा जाता है कि a person having myopia can see the near objects but cannot see the objects beyond a point वो जो point है इसको हम लोग far point कर सकते हैं जिस far point के बारे में हमने यहां पर बात किया मतलब उसका जो far point है वो infinity से पहले आ जाए तो उस case में वो जो far point होगा यह finite होगा उस far point याईनि finite distance के आगे कि objects को वो नहीं देख पाएगा उससे पहले के objects को सही तरीके से देख पाएगा तो इस defect में दिकत क्या होता है उसको हम लोग समझते हैं जैसे कि हमने का कि मान लिया इसका far point जो है यहां पर है यह हो गया इसका far point मतलब यहां तक के object को वो देख सकता है clearly लेकिन इसके आगे के जो objects होंगे उसको यह clearly नहीं देख पाएगा अगर इसके आगे कोई object है तो उसका image जो है इस retina से पहले बन जाता है जैसे अगर यह object है जो कि far point के आगे है far point मान लिया एक से है मतलब कि अगर far point से पहले को object है वो तो सही तरीके से देखेगा यानि उनका image सही तरीके से retina पर बन रहा होगा लेकिन अगर कोई object जो है far point से आगे है तो उसका जो image होई वो कैसा होगा देखेंगे कि जैसे यहां से कोई light रहे गया तो इस eye lens से cross करने के बाद उसका image जो है पहले बन गया यहां पर image बन गया है इमेज जो है वो रेटिना पर बनना चाहिए तब ही जा कर के वो हमें object दीख पाएगा तो देख सकते हैं कि यह जो image है वो हमें रेटिना पर बनाना है तो रेटिना पर बनाना है तो उसके लिए क्या उपाय करना चाहिए, क्या उपचार करना चाहिए तो अगर मैं यहाँ पर एक diverging lens यूज करूँ तो diverging lens क्या करेगा इस light ray को थोड़ा और diverge कर देगा तो diverge करके कुछ इस तरह से diverge करेगा कि जो यह image है वो यहाँ पर जा करके बन जाए तो इसका जो remedy है remedy का मतलब हो गया हिंदी में उपचार कहा जाता है कि concave lens और diverging lens diverging lens is used तो जैसे कि मैं यहाँ पर एक diverging lens बनाता हूँ यह diverging lens हो गया यह इनका principle axis हो गया अब यह हो गया far point तो यह जो आदमी है इसको इस far point से आगे के objects तो दिखते नहीं है लेकिन उसको देखना तो आगे के objects को भी होगा तो इसको चुकि सारे objects को दिखना है यानि कि infinity पर जो object रखा है उसको भी देखना चाहिए तो क्या करेंगे हम लोग? हम लोग देखेंगे कि अगर infinity पर कोई object रखा है तो उसका image अगर यह far point पर बना देगा है ना यह जो lens है diverging lens इसका काम यह होगा कि infinity पर रखे हुए object को far point पर बना देगा उसका image यानि अगर इसके आगे कोई object होगा तो उसका image far point के अंदर आएगा और far point के अंदर आएगा तो उसका image यह eye lens जो है वो रेटिन पर बनाएगा तो इस diverging lens का काम बस इतना है कि far point से आगे अगर कोई object रखा है तो उसका image वो far point से पहले बनाएगा और उस image को यह eye lens देखेगा और तो eye lens जो है इधर के रखे हुए object हो या image उनको देख सकता है तो फिर वो इसका image रेटिन पर बना देगा तो इसमें हम जो क्या करेंगे कि जैसे अगर कोई infinity पर object रखा है तो उसका image far point पर बनाना चाहिए इस तरह का हमें यहाँ पर diverging lens यूज करना चाहिए तो इसके लिए कर सकते हैं कि जो u है वो तो है minus infinity और जो v है वो है minus x मैं जाना चाहता हूँ कि कितने power का lens हमें यहाँ पर यूज करना चाहिए तो उसके लिए मैं पहले इसका focal length निकालूँगा तो focal length निकाल सकते हैं lens formula यूज करके lens formula में यूज करूँगा तो 1 by v minus 1 by u is equal to 1 by f तो 1 by v जो है वो minus x के equal है minus 1 by minus infinity is equal to 1 by f यह हो गया तो यहाँ से देखेंगे कि जो f है वो negative आ रहा है यहाँ से f की जो value है वो minus x के equal आ गया मतलब जो far point का distance है x इतना ही उसका focal length भी होना चाहिए यह जो diverging lens हम लोग उज़ करेंगे इसका focal length far point का जो length है उसके equal होना चाहिए जब focal length निकाल जाएगा तो हम उसका power भी निकाल सकते हैं 1 by f करके तो इस तरह से near sightedness को दूर किया जा सकता है मतलब यह है कि जो diverging lens जब हम लोग यूज़ करेंगे तो उससे होगा क्या कि infinity और far point के बीच में रखे हुए object का image far point के पहले आ जाएगा और अगर इधर आ जाएगा उसका image तो यहाँ से यह lens जो है देख सकता है यानि यह जो lens है उस image का image रेटने पर बनाएगा जिसे हम लोग आसानी से देख सकते हैं और समाज सकते हैं तो दूसरे type का जो defect होता है उसको हम लोग करते हैं far sightedness या hyper metropia जिस तरह से myopia में क्या होता था कि नजदीक के object को देख सकते थे और दूर के objects को नहीं देख सकते थे इसमें just उसका उल्टा होता है इसमें far sightedness है इसमें दूर के object को देख सकते हैं लेकिन नजदीक के object को नहीं देख सकते हैं तो का सकते हैं कि a person having hyper metropia can see the far objects but he cannot see the objects nearer than a point called near point मतलब इस आदमी के लिए जिसके पास ये defect होगा उस आदमी के लिए जो near point है 25 cm नहीं हो रह जाएगा बलकि 25 cm से बड़ा हो जाएगा बड़ा मतलब हो सकता है 50 cm हो जाए तो इसका मतलब यह है कि 25 cm से और 50 cm के बीच में जो object रखे होते है तो वो एक normal आदमी देख सकता है लेकिन ये नहीं देख सकता है ना तो इसमें होता क्या है इसको पहले होनों समझते है मान लिया कि इसका जो near point है वो कहीं यहाँ चले गया यह हो गया near point मान लिया near point जो है यह है x और list distance of distinct region जो मैंने बताया 25 cm होता है जनरली तो उसको मैंने यहाँ पर d रख दिया है तो actually में जो आदमी होते हैं उनको सब को d और infinity के बीच में सारे objects को देखना चाहिए तो यह जो आदमी है यह near point के आगे के objects को देख सकता है लेकिन near point के पहले के objects को नहीं देख सकता d से पहले के लिए तो कोई भी नहीं देख सकता इधर के लिए जो है वो तोड़ा दोंदला दिखता है तो लेकिन d से आगे एक normal आदमी देख सकता है जिसके पास ऐसा defect होगा जिसके eyes में ऐसा defect होगा वो आदमी d और near point के बीच में रखे हुए object को भी नहीं देख पाएगा तो अगर कोई object बीच में हो तो उससे क्या फर्क पड़ेगा देखेंगे कि जब इससे light ray है हम लोग यहां पर भेजेंगे तो यह जो light rays है actually मैं retina पर intersect नहीं करती बलकि retina के बाहर जा करके मिल जाती है तो देखेंगे इसमें और इसमें क्या फर्क है इसमें क्या था कि जब कि हमें पता है कि अगर image को देखना है तो यह image जो है actually मैं retina पर बनना चाहिए तो इसके लिए क्या उपाय करना चाहिए इसमें तो हमें light ray को diverge करना था जिसे कि ये खिसक करके आगे पहुंच जाए इसमें हमें converge करना पड़ेगा क्योंकि ये इसको पास में लाना है तो converge करने के लिए हम लोग क्या करेंगे? Converging lens को यूज करेंगे तो इसकी remedy जो है वो किया जाता है Converging lens यूज करके Converging lens is used तो converging lens यहाँ पर किस तरह से यूज किया जाता है इसको हम लोग यहाँ पर समझने की कोशिश करेंगे जैसे देखेंगे कि ये जो converging lens है ये क्या करता है? यहाँ से आने वाल light ray को converge तो करता है लेकिन उतना ज़्यादा converge नहीं कर पाता है कि image रेटिना पर बन जाए तो अगर मैं यहाँ पर एक और lens यूज कर लूँ तो दो बार converge होगा दो बार converge होने का मतलब है कि converging power जो है वो बढ़ गया तो क्या होगा? कि ये light rays और ज़्यादा bend हो जाएंगे जैसे यहाँ पर कोई object रखा है तो यहाँ से object यह अगर सिर्फ एक lens होता तो यहाँ जा रहा था दो lens आगए तो दो बार यह converge होगा और यह converge होकर image यहाँ पर बन जाएगा ठीक है? तो यहाँ पर हमें converging power बढ़ाना है ज़्यादा converge होने से यह light ray और path में आकर यहाँ पर मिल जाएगी जैसे इस में क्या किया था हमने यहाँ पर हमने diverge कराया चुकि image पहले ही बन जा रहा था converge कहें कि ज़्यादा हो जा रहाता है पर ज़्यादा converge होने से image यहाँ ना बन करें कि पहले बन जा रहा था अगर यह light ray थोड़ी से diverge कर दी जाती है तो image यहाँ पर बन जाता है तो इसलिए diverging lens यह यूज किया जा रहा है चुकि यहाँ पर अगर आगे object कहीं पर होगा तो diverge करके जो है वो उस object का image इस retina पर बनाएगा जैसे मैं डाइगराम से समझाओं यहाँ से अगर पहले light ray जाता था तो यह तो यही आता था अगर जब lens नहीं तर तब अब lens आने से क्या होगा कि यह light ray पहले से यहाँ गया तो यह पहले ऐसे diverge हुगा अब diverge हो गया तो यहां से अब converge होने के बाद भी जाकर के retina पर मिल जाएगा उसी तरह से इसमें जो है यहां पर converge कम हो रहा था ज्यादा converge करना है ताकि यहां पर मिल जा इसलिए एक और converging lens हम लोग आगे यूज कर लेंगे ठीक है तो यह जो lens हम लोग यूज करेंगे इसका काम क्या होगा उसका काम ये होगा कि चुकि ये जो आदमी है इसको नियर पॉइंट से पहले रखे हुए object को भी देखना है इसका मतलब ये है कि अगर least distance of distinct vision पर ये ldv है इसको separation d मान सकते हैं अगर यहां भी कोई object रखा है तो इसको भी देखना है क्योंकि एक normal आदमी यहां से infinity तक के सारे object को देखता है तो इसको भी यहां से 25 cm से आगे के सारे object को देखना है लेकिन actually वह देख नहीं पाता है यहां से और near point के बीच में रखे हुए objects को देखना ही पाता है तो अब यह lens आएगा वहां पर इसका सुधार करने के लिए या correct करने के लिए यह क्या करेगा कि अगर यहां पर कोई object है तो उसका image यह near point पर बना देगा इमेज यहां बनाएगा अब यहां बन गया image तो यहां का जो image है उसको यह eye lens देख सकता है या इसके आगे भी बनेगा तो भी यह देख सकता है है तो अगर deeper object रखा है तो यह lens क्या करेगा image यहां बनाएगा d के आगे कोई object रखा है तो उसका image और आगे बनाएगा उधर जिदने भी image बनेगे उस सारे image को यह eye देख सकता है तो बस इस lens का काम क्या होगा कि अगर इधर कोई object रखे हूँ तो उनको खिसका करके उस range में करना है जहां से यह eye देख सकता है तो मैं मान लेता हूँ कि object जो है यह list distance और district vision पर रखा है तो उसका जो image है वो बनना चाहिए near point पर near point मान लेते हैं कि x है तो object distance यहाँ पर रखेंगे minus d और image distance रखेंगे minus x ठीक है तो इसके corresponding हम लोग focal length नहीं का लेंगे lens formalize करते हैं 1 by v minus 1 by u is equal to 1 by f तो 1 by v के जगा पर minus x 1 by u के जगा पर minus d is equal to 1 by f तो 1 by f is equal to 1 by d यह हो जाएगा यह हो जाएगा minus minus plus और यह minus रह जाएगा minus 1 by x तो इसको लोग कुछ इस तरह से लिख सकते हैं 1 by f is equal to x minus d by d into x f जो होगा यह हो जाएगा dx by x minus d यह आ गया तो यह आ गया इस converging lens का focal length जो हम लोग इसकी remedy के लिए use करेंगे तो human eyes से related जो है कुछ questions करते हैं जैसे पहले question में पुछा गया है find minimum focal length of eye lens of a normal person हमें पता है कि focal length minimum कब होता है जब object जो है वो list distance of distinct vision पर रखा गया हो list distance of distinct vision का मतलब हो गया कि d is equal to 25 centimeter पर रखा गया होगा क्योंकि यह normal person के लिए बात कर रहा है तो उसके लिए list distance of distinct division जो है 25 centimeter पर है यहां पर object है और हमें पता है कि इसका image जो है वो रेटीना पर बनना है तो यहां से light रहे जाएगा और image रेटीना पर बनेगा यानि कि object distance जो है वो 25 लिया जाएगा जबकि image distance जो है वो 2.5 centimeter लिया जाएगा हमने बताया था कि एक normal person के लिए lens और रेटीना के बीच का separation जो है 2.5 centimeter होता है तो यहां पर मैं object distance रखूँगा minus 25 centimeter और image distance जो है वो plus 2.5 centimeter रखा जाएगा sign convention के इसाल से जो कि lighter जा रहा है तो यहां से इधर positive लिया जाएगा और यहां से इधर negative लिया जाएगा अगर मैं lens formulaize करूँ तो 1 by V minus 1 by U is equal to 1 by F तो 1 by V जो है 2.5 है minus U है minus 25 तो यहां पर देखेंगे आजाएगा 25 बीच में plus sign आएगा यह हो गया 10 plus 1, 1 by F यानि F जो है 25 by 11 centimeter आजाएगा तो यह जो है इस lens का eye lens का minimum focal length हो गया है अब दूसरे वाले question ने पुछा गया है find maximum focal length of eye lens of a normal person हमें पता है कि eye lens का जो focal length maximum कब होता है जब offset infinity पर रखा हो है ना तो अगर offset infinity पर रखा होगा तो light ray ऐसे आएगी parallel और image चुकि normal आदमी की बात कर रहें तो image तो retina पर ही बनेगा है ना यहां पर हमें पता है कि normal आदमी के लिए eye lens और retina के बीच का separation होता है 2.5 cm और यह light रहें चुकि parallel आ रही है तो यह focus पर ही मिल रही होगी है ना यानि actually में यह जो lens है इसका focal length 2.5 cm हो गया यानि कि maximum focal length जो है वो 2.5 cm आया चाहे तो हम लोग फर्मुला से निकाल सकते हैं कहेंगे कि यह object distance है minus infinity पर है और image distance है 2.5 cm पर plus में कि यह lens है light रहें इधर से आ रही है तो यह positive direction और यह negative direction तो image तो बन रहा है यहां से 2.5 पर positive में और object minus infinity पर रखा हुआ है तो अगर lens का formula उसकरें यह वाला तो v का value है plus 2.5 u जो है वो infinity है is equal to 1 by f तो f दे सकते हैं 2.5 cm यहां से आ जाएगा ठीक अब आते हैं next example पर इस example में कहा गया है a near sighted man can clearly see objects only up to a distance of 100 cm मतलब यह है कि near sighted आदमी के लिए यह far point बताया गया है जो far point है वो 100 cm आगे है यहां इका सकते हैं कि 1 meter आगे है यहां से 1 meter आगे है तो पुछा गया है find power of lens used for the remedy of this defect हमें पता है कि near sighted आदमी के लिए जो defect है उसको दूर करने के लिए diverging lens यूज किया जाता है कि अगर object infinity पर रखा हो तो उसका image यह far point पर यहां पर बनाता है यहां object है और image यहां बना जेता है यह वाला lens तो इसके लिए मैं object distance रखूंगा minus infinity और जो image distance है उसको रखेंगे minus one meter तो lens formula लगा करके मैं इसका focal length find कर सकता हूँ focal length एक बार निकल जागा तो मैं power भी निकाल सकता हूँ तो one by v minus one by u is equal to one by f ध्यान रखेंगे कि मैंने v जो है meter में ले रखा है तो focal length भी meter में ही आएगा तो one by v जो है minus one है और u जो है minus infinity है तो यह आगया one by f मतलब कि f का value हो गया minus one meter अगर power निकालना हो तो one by f करना चाहिए तो one by minus one यानि कि minus one diopter यह हो गया उस diverging lens का power next example में पुछा गया है a far sighted man cannot see the objects clearly unless it is at least hundred centimeter from his eyes मतलब hundred centimeter जो है उससे पहले के जो objects है उसको यह नहीं देख पाएगा उसके आगे के objects को यह देख पाएगा क्योंकि यह far sighted man है तो हमें इसका remedy के लिए जो lens use किया जाएगा उसका power पता करना है find power of lens to be used for remedy तो इसमें हमने बताया था कि इसमें converging lens use किया जाता है क्या करता है कि अगर least distance of distinct vision डी पर कोई object रखा हो तो उसका image जो है यह नियर point पर बनाता है है यह जो hundred centimeter यहां पर दिया गया है यह actually में near point है इसमें hundred centimeter तो यह हो गया नियर point जिसको हम लोग x लिया करते थे जब हमने derive किया था formula यह है x is equal to hundred centimeter तो इस converging lens का का क्या है कि अगर पचीस centimeter पर कोई audit रखा है तो उसका image यह यहां पर नियर point पर बना देगा है ना तो हम लोग यहां पर क्या करेंगे कि object distance की value रखेंगे minus d और image distance जो रखेंगे minus x फिर यहां से हम लोग लेंस formula यूज करेंगे lens formula यूज करके हमने focal length का value निकाला था यह था d x y x minus d तो हम लोग क्या करते हैं कि यहां पर d और x दोनों की value meter में रखते हैं तो जो x है यह 1 meter आ गया और d की value होती है 25 centimeter यानिकी 0.25 meter यहां रखेंगे 0.25 x की value 1 और यह जो x है यह हो गया 1 minus 0.25 यह आया तो 0.25 divided by 1 minus 0.25 करेंगे तो 0.75 आएगा 0.25 से यह cancel हो जाएगा यह आएगा 1 by 3 तो अगर हमें power निकालना हो इस lens का तो 1 by f करते हैं यानिकी 1 by 3 था उल्टा करेंगे तो हो जाएगा 3 प्लस में तो प्लस 3 डायाप्टर जो है इस converging lens का power आएगा झाल 0.06 बुल 6 6 6 10